कभी खेत में किसी किसान को खेती करते देखा है वो उसे सीचता है उसे जोतता है पशू पक्षियों से खेत की फसल की रक्षा करता है परन्तु एक बात का वो सबसे विशेश ध्यान रखता है कि कहीं खेत में खर पत्वार ना उग जाए जोकि एक खर पत्वार खेत की सारी फसल को नश्ट कर सकती है थेक उसी प्रकार यदि वन्ष की कोई संतान खोटी निकल जाती है तो वो समूचे वन्ष का सर्वनाश कर देती है इसलिए संतान के लालन पालन में विशेश ध्यान देना अवश्यक होता है चुकि संतान वो फसल होती है जो वन्ष के आने वाले समय को महान बना सकती है या फिर वन्ष का पतन भी कर सकती है सूरे दिव आप पड़ी पात कल्यान हो पोत्र ऐसी क्या वश्यक्तान पड़ी कि आपको इस समय मेरे समक्षान न पढ़ा कुछ समय पस्चात में आपको अर्ग भेट करने आने ही वाला था आज मैं अर्ग लेने नहीं आया हूँ पोत्र तुमें एक चेताबनी देने आया हूँ और वो ये तुन कल पराता काल मुझे अर्ग भेट करने मत आना और यदि तुम मुझे अर्ग भेट करने आये तुम अपना सर बस खो बैठोगे मेरी वेनिती है तुम से कल पराता काल तुम मुझे अर्ग देने मत आना तुम में तुम आपको बच्पन से अर्ग देते आया हूँ तुम हाच अचाने कैसा क्या हो गया कि आप मुझे अर्ग देने से रोक रहे हैं तुम्हारा वचन पूत तुम ने प्रतिग्या लिए सूर को अर्ग देते समय कि कोई भी तुम से कुछ भी मांगेगा तो वो तुम से दान में देदोगे कल का अर्ग तुम्हे कुछ ऐसा दान देने पर विवश्च कर देगा जिससे तुम मेरा दिया वह आशिरवाद सदैफ के लिए को बैठोगे देवराज इंद्र ने तुम्हे परास्त करने के लिए शट्यांत रचार वो कल प्राता काल तुम से दान मांगने आएंगे और दान में वो तुम से कवज और कुंडल मांगें तुम्हें ग्याद है पुत्र? मुझे ग्याद मैं परांतु आपको चिंतित देखके अभास होगे और यदि स्वैम मेरे पिता श्रीप मुझे चेतावनी देने आएं है कि इंद्र देव मुझे दान मांगने आएंगे तो इसका सीधा संबंध अर्जुन से होता है इंद्र देव का पुत्र अर्जुन और उसमें कोई बुराई भी नहीं है कि हर पिता अपने पुत्र की भलाई चाहता है यदि इतना समझते हो तो यह भी समझत आप उसके पुत्र के साथ को यह न्याय ना हो कोई छलना हो कि अधिए वेनिती है थमसे कल प्राता काल मुझे अर्ग देने माता ना पहले भी मैं तुमारे साथ बहुत अन्याय कर चुका हूं पूत्र परंतु अब और अन्याय ने कहो पूत्र अपने पिता की बात मानोगे कल प्राता कल अग देने नहीं आओगे ना मुझे उत्तर दो पूत्र मुझे उत्तर दो प्रश्न उत्तर का समय नहीं बचा है मनश्य का कर्म उसके हर प्रश्न और उत्तर से बड़ा होता है और अब आपके कर्म का समय हो गया है अंदकार में डूबे समस्तंसार को आपको प्रकाश देना है आप अपना कर्म और धर्म निभाईए और मैं अपना कर्म और धर्म निभाऊंगा बस आपसे एक प्रात्ना है कि अब यह अन्याय मत होने दीजेगा कि संसार कहे कि करण ने अपने जन दाता को अपना धर्म करने से रूप दिया प्रणी प्राद मिधाश्रे मुझे आशा है पुत तुम बेरी विनती सुईकार कर कल्वे आन हो तुमारा प्रुसेद प्रुसेद तुम तुम यहां क्या कर रहे हैं आने सब सुन लिया प्रुसेद प्रुसेद आप यहां इस प्रकार यहां आने के लिए मैं आपसे एक शमा चाहता है करन्तु पुत्त कांपर बहुत बड़ा तंकर आने वाला है उसे साध्धान करना होगा आप सूरी पुत्र है करन्तु यह कैसे संभा है मेरे जंच से पूर्व एक स्ट्री को वर्दान मिला था कि वो किसी भी देवता का आवाहन करके कोई भी वर्दान पा सकती थी उस्ट्री को विश्वास नहीं हुआ और उसने इस वर्दान को परखने का प्रहास कि उसने सूर्यदेव का आवाहन किया वर्तित सूर्यदेव को उन्हें पुत्र देना पड़ा परंतु वो अविवाहित करने समाज के भैसे भैभीत हो गए और उसने उस पालग को गंगा में बहा दिया वो पालग मैं था जिसे पिता अधिरत में पालग सूर्यदेव के आशिरवात के रूप में मुझे कवज और कुंदल मिले जो आप इंडरदेव कीन लेना चाहते अपने पुत्र अर्जुन के लिए दूर्यदेव मुझे यही समझाने आये थे कि मैं इंडरदेव को कल दान ना दो अर्थाद आज आप अर्ग देने नहीं जा रहे नहीं नहीं मैं आवश्य जाओगा क्यों मैं आपको ऐसा नहीं करने दूँगा मुझे क्यों नहीं जाना चाहिए एक दान के भैसे अपना सगल्ब तोड़ दो अपना सम्मान खो दो नहीं पुत्र यह सूत पुत्र ऐसा कायर नहीं है आप स्वयम के साथ ऐसा अन्याए कैसे होने दे सकते हैं पिताश्री आप भली भाती जानते हैं आपके साथ चल होने जा रहा है फिर भी वो सूर्यदेव जिन्होंने आपको अपना नाम कभी नहीं दिया जिस पर आपका अधिकार था वो सम्मान कभी नहीं दिया फिर भी आप उन सूर्यदेव के सम्मान के लिए इंद्रदेव के बिच्छाय चाल में फसने जा रहे पिताश्री ये, ये कवच आपकी सबसे बड़ी सुरक्षा है और आप इसे इंदर देव को दान में दे देंगे क्यों? इसे बढ़ सूर पुत्र होने के सम्मान के लिए? नहीं एक सूथ पुत्र होने के अभिमान के लिए मैं आज भी एक सूथ पुत्र हूँ नहीं मुझे प्रेम दिया, सम्मान दिया, अधिकार दिया, अवशक्ता बढ़ने पर धनुष दिया जब मैंने उसे दूर जाने के अग्या मांगी, तो उनर ने उझे वो भी दिया तुमने ठीक कहा पुत्र, जिन सूर्यदेव में मुझे मेरा नाम, मेरा सम्मान नहीं दिया, मैं उनके एक उपहार के लिए रिणी क्यों रहाँ, पुत्र, तुमने पूर तहाँ अपने पिता को नहीं पहचा, मैं अपनी सुरक्षा के लिए, कवच और कुंडल पर निर्भर नहीं, मेरी शक्ती मेरा वो साहस है, जो मैंने अपनी माराधा से पाया, मेरी शक्ती मेरा वो विश्वास है, जो मैंने अपने पिता अधिरत से पाया, मेरी शक्ती वो पिर असकार है, जो मैंने समाद से पाया, इस राधे करन के कौशल और जोग्यता को किसी कवच और्दल की आवशकता नहीं है, परंतु पिताश्री ये सब अन्याय है जो भी आपके साथ हो रहा है ये सब ये सब अन्याय है कदाचत ये अन्याय है परंतु को यह अन्याय करे परंतु को यह अन्याय करे इसकार्थ ये नहीं कि हम भी न्याय का पच छोड़ दे मैं अपना मार्क चुन चुका हूँ या ति तुम्हारे मन में मेरे लिए कोई भी स्थान है एक पिता के रूप में या एक फ्योधा के रूप में तुम इस रहसे को रहसे ही रखोगे तुम्हे मेरी सौगंद है बचंदो मुझे पिताश्री वो अचंदो मुझे फ्रुष्टेन तूरे उदे का समय हो गया है और मेरे अर्ग देने का भी अब तुम जा सकते हो अब का senior किताश्री वो जास्टेन किताशन किताश्री वो प्रुष्टेन किताश्री वो चक किताश्री तुम जास्ते युए डिस रहसे हो गया हो बढ में पाल किताश्री वार्ग क्या हुआ माथादी समय हो गया है तो अभी तक सूरेदेव उदित नहीं हुए चुकि कदाचित ये उदय होने का उचित समय नहीं है पार्त मैं समझा नहीं माथा सूरेदेव का उदित होना अनिवारिय है प्राकरिती का नियम है अला इसके विरुद कौन जा सकता है एक पिता अपनी संतान के लिए किसी के भी विरुद जा सकता है भार्त प्राइ़ करेणिए राणी बात्स, वासुदिए. राणी पात्स, गांधीवधारी अर्जुद्डू. प्राणी पात्स, परंतु मैंने आपको पहचाना नहीं, ब्रामनदेव. वाईंव्यक्ति के पास समय ही कहा होता है? किसी और से परिचित होने के लिए? परंतु महान व्यक्ति से समस्ख संसार परिचित रहता है. वासुदेव का पराकरम और अर्जुन के शौरे से ऐसा कौन है संसार में जो परिशित नहाँ धन्यवाद मेरा अशिर्वाद है अर्चो इस महावारत की युद्ध में तुम्हारी विजय निश्चित तुम अपने शौरे से अपने शत्रू पर विजय प्राप्त करो मैंने आपकी बात सुनी वासुदेगी और मैंने उसके मंदव्वे को भी समझा परन्तु सूरे देव केवल एक पिता ही नहीं वो इस समझ संसार को उर्जा भी देते हैं किसी भी इस्तिती में उन्हें अपना कारे पूर्ण करना ही होगा दूरे उदे होना अनिवार है ये प्रकृती का नियम है अवश्य परन्तु इन नियमों के बंधन में सभी आते हैं ब्रामभन देव सूर देव पर मुझ पर और आप ही नियती चाहे प्रकृती की चाहे देवताओ की या फिर मनुष्य की परन्तु उसे समझ पाना बहुत कठिन कार रहे आपको स्मरंग करवा देता हूं ब्रामभर देव मनुष्य को दुर्बल समझना देवताओं के लिए घातक सिद्ध हो सकता है ऐसा कोई विग्न नहीं जो एक दृड़ निश्चाई मनुष्य का मार्ग रोख सके जड़ी मनुष्य चाहे तो वो परवतो का स्थान भी बदल सकता है मनुष्य के नियतिये और निश्चे को कम नहीं आकरावास हुदे परन्तु किसमे कितना पल है यह तो केवल परिक्षा से ही सिद्ध होगा कभी कभी परिक्षा में परिक्षारत ही नहीं परिक्षा लेने वाला भी असफल हो जाता है ब्राम्हन देव परिक्षा में परिक्षार्थी नहीं परिक्षा लेने वाला भी असफल हो जाता है ब्राम्हन देव फिर चाहे वो मनुष्य हो या देव देवताव का तो धर्म होता है न वासु देव मनुश्य क्यों सदेव नए नए अफसर देना उचित कहा आपने ब्राम्भन देव परन्तु अफसर में यदि छल और भेद भाव आ जाए तो वो अफसर नहीं होता कदाचित आपको स्मरंड तो हो गए यदि धर्म और कर्म में पक्षपात आ जाए तो धर्म धर्म नहीं होता और ना कर्म कर्म रहता है एक पिता का धर्म होता है सदेव अपने पुत्र के हित में देखना और एक पिता के अंधे पुत्र प्रेम के कारण ही ये महा भारत हो रही है ब्राम्भन देव मुझे पिता से कोई लेना देना नहीं देखना ये है कि क्या एक पुत्र अपना धर्म निभा पाता है या नहीं? क्या एक पुत्र अपने पिता के सम्मान की रक्षा कर पाता है या नहीं? आग्या देवा सुने मेरा प्रस्तान करने का समय हो चला है रानी पाहु वजय भाव बाद्स वजय भाव बाद्स वजय भाव रुख यह पिताश्रीश्ट अपने साथ ऐसा आंगने आए मत धोने दीजे सूर्य देव ने आपके साथ जो अन्या किया उसके पश्चाथ इसके पश्चाथ आप ऐसा कैसे कर सकते हैं यह सब इसले कर रहा हूँ क्योंकि यह मेरा धर्म है एक सूत का धर्म हम सूत सदा देते आएं युद में सार्थीपन का सुरक्षा देते हैं राज्य को समय पर कर दे एक सूर्य पुत्र के सम्मान का नहीं, एक सूत पुत्र के सम्मान का प्रशन है, ओ छिसने दान मे मांगी हर वस्टू देने का वचन दिया है, आज मुझे से कोई मेरे कवज और कुंडल क्या हो, परान भी मांगे का तो में दे दूंगा, कर दो कर दो कर दो